असलाम आलाईकूम एब्रिवान इतकी शोपिंग घर की सबसफाई तो आप लग करी ली होगी लेकिन गाईस किया आप अपने बोडी पर स्कीन पर ध्यान दी है अगर नहीं दी है तो प्लीज वीडियो को एन तक देखिए किवकि गाईस आज में इस वीडियो के जरीए आप स स्कीन सेल है तो उसको भी रिमुब करने में काफी ज्यादा हेल्फुल रहेगा तो चलिए देर किस बात की आप हम इस रिमुडि को बनाना स्टार्ट कर देते हैं इस पेक को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए तू टी स्पून ऑफ राइस फ्लोर जो कि आपकी स्कीन को वाइटेनिंग बनाने में काफी ज्यादा मददगार होता है देन गाईस आप हम इसमें एट करेंगे वान टी स्पून ऑब बैसन आपकी स्कीन से जो भी डेटी स्कीन सेल है उसको रिमुब करेगा प्लास आपकी स्कीन को और भी ज्यादा ब्राइटेन एन ग्लोइंग ब मुब करेगा प्लास आप हम इसमें एट करेंगे वान टी स्पून अप मसूर दाल पावडर चुके आपकी स्कीन को और भी ज्यादा ग्लोइंग हेल्दीच अमगदार मतलब रेडियन बराने में काफी ज्यादा हेल्फुल रहेगा एंड गाईस एंड में आप हम इसमें बोड़ी पर अपलाई कर पाएं तो गाईस देखिए यह बिल्कुल रेडि हो गई है तो चलिए आप हम इसका अपनी बोड़ी पर इसकीन पर अपलाई कर लेते हैं काईस में इसको हैंड पर अपलाई करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को आप चाहें तब की पूरे करें आप वहां वहां इसका अपलाई कर सकते हो प्लाज काईस अपलाई करने के बाद आप इसको वेसे ही 30 मिनिट के लिए मतलब जब तक ड्राई ना हो जाए तब तक के लिए सोड देनी है ताकि यह जो पेक है इस पेक का जो भी मतलब बेनिफीट है वह आपकी स्कीन पर अच्छी तरीके से आजाए और आप इसको प्लेन वाटर के साथ अच्छी तरीके से वाश कर ले सकते हो तो गाइस देखिया 30 मिनिट हो गई है यह जो मतलब पेक है बिल्कुल ड्राई हो गई है तो गाइस आप हम इसको अच्छी तरीके से प्लेन वाटर के साथ वाश कर ल स्किन को अच्छी तरीके से मतलब मस्राइस कर लिजिए गाइस अगर आप अच्छा हेल्दी ग्लोइंग सौफ्ट स्मूथ स्किन चाहते हो तो आपकी स्किन को मस्राइस कायना बेहुत ज्यादा जरूरी है तो आगे से धियान रखिएगा जब भी आप बोड़ी वाश करें त तो प्लीज आप भी घर पर इस पेक का ट्राइ किजिए और फिडियो पसंद आई तो फिडियो को लाइक शेयर कमेंट एंड अगर आप इस सेनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सस्क्रेब कर दिजिएगा